नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners 10 मई 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला news, Indian grand master D Gukesh first Chessable Sunway Formentor Open 2022 chess tournament का चैंपियन बना है। इनका यह हैट्रिक टाइटल है। इससे पहले ला रोडा टूर्नामेंट और मेनोरका ओपन टूर्नामेंट जीता था डी गुकेश। वैसे ग्रैंड मास्टर का मतलब क्या होता है दोस्तों? It is a title awarded to chess players by the World Chess Organization. FIDE करके वर्ल्ड चेस ऑर्गेनाइजेशन अवार्ड करता है ग्रैंड मास्टर टाइटल। वैसे चेस में वर्ल्ड चैंपियन करके एक अवार्ड है। इसके अलावा ग्रैंड मास्टर जो है हाईएस्ट टाइटल आप बोल सकते हो चेस का। And once achieved the title is held for life. देखिए लाइफ टाइम के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। अगर कोई चीटिंग केस में फंस गया तो ये ग्रैंड मास्टर टाइटल रिवोक भी किया जा सकता है, नहीं तो ये टाइटल जो है लाइफ टाइम के लिए देंगे। मतलब एक बार ग्रैंड मास्टर बन गया तो वो लाइफ टाइम के लिए ग्रैंड मास्टर है। अगला है drug free zone. Manipur chief minister N Biren Singh एक इनिशिएटिव लॉन्च किया था वार ऑन ड्रग्स। इसी इनिशिएटिव के अंडर मणिपुर का second largest Naga tribe Poumai Naga community Poumai area को ड्रग फ्री जोन डिक्लेयर किया है। वैसे पौमई एरिया सेनापति डिस्ट्रिक्ट में आता है मणिपुर में। अब देखिए मणिपुर में जितना पोपी प्लांटेशंस वगैरह है ये सब डिस्ट्रॉय किया जाएगा। वैसे पोपी प्लांटेशंस मतलब क्या होता है? ये पोपी प्लांट से बनता है दोस्तों, जितने मेजर ड्रग्स है ना, जैसे कि ओपियम वगैरह है वो, तो जितने पोपी प्लांटेशंस आजकल है मणिपुर में उन सबको डिस्ट्रॉय किया जाएगा इस इनिशिएटिव के under. Now the leaders of Poumai tribe also conveyed that community will join the fight against drug menace in the state. तो स्टेट में ड्रग मेनस जो है या फिर जो ड्रग कार्टल है उनके अगेंस्ट फाइट करेंगे इस कम्युनिटी भी। इसके साथ साथ मणिपुर के कुछ इंपॉर्टेंट रिकॉग्नाइज्ड ट्राइब्स कौन कौन सा है ये भी चेक करते हैं। देखिए आईमोल, अनल, चीरू, चौथे, गैंगटे, इनपुई, हमर, खरम, खोइबू, कोयराओ, कोम, लमकांग, लियांगमाई, माओ, मरम, मरिंग, माते, मोनजांग, मोयोन, पैते, पौमई, पुरुम, रालते, रोंगमाई, सिमते, सूते, तांगखुल, तराओ, तडो, तांगल, वाईफाई, जेमे एंड जू। अब देखिए मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकते हैं दोस्तों, फिर भी देखिए जितने भी ट्राइब्स है वो सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, एग्जामिनेशन में अक्सर पूछते हैं, ठीक है। तो पौमाई ट्राइब के बारे में ध्यान दीजिएगा, इन्होंने ड्रग मेनस के अगेंस्ट फाइट करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट के साथ जुड़ा है और पौमई एरिया को ड्रग फ्री जोन करके डिक्लेयर भी किया है। अगला है कामी रीता शेरपा। एक नेपाली शेरपा है कामी रीता। इन्होंने माउंट एवरेस्ट 26 टाइम्स क्लाइंब किया है, 52 ईयर्स का है और ये रिकॉर्ड भी है। अब देखिए इन्होंने माउंट एवरेस्ट क्लाइंबिंग के लिए traditional south east ridge route follow किया है। अब ये साउथ ईस्ट रिज रूट काफी फेमस रूट है माउंट एवरेस्ट क्लाइंबिंग के लिए, क्योंकि यही रूट फॉलो किए थे 1953 में एडमंड हिलारी और Tenzing Norgay, right. Now नेपाल गवर्नमेंट इस साल 316 परमिट्स इशू किया है माउंट एवरेस्ट क्लाइंबिंग के लिए, और ये पीक सीजन है, इसी सीजन में सबसे ज़्यादा माउंट एवरेस्ट क्लाइंबिंग होता है। और लास्ट ईयर नेपाल गवर्नमेंट 408 परमिट्स इशू किए थे। वैसे दोस्तों नेपाल गवर्नमेंट का सबसे बड़ा फॉरेन एक्सचेंज सोर्स है माउंट एवरेस्ट क्लाइंबिंग, और नेपाल गवर्नमेंट के ऊपर एक क्रिटिसिज्म भी है क्योंकि ये ओवर क्राउडिंग अलाउ करता है करके। देखिए नेपाल गवर्नमेंट के पास जितने एप्लीकेशंस आते हैं माउंट एवरेस्ट क्लाइंबिंग के लिए मैक्सिमम ये परमिट करते हैं क्योंकि इन्हें पैसे मिलते हैं। पर 2019 में ओवर क्राउडिंग की वजह से कई सारे माउंटेनियर्स का डेथ भी हुआ था, इस वजह से नेपाल गवर्नमेंट के ऊपर क्रिटिसिज्म भी है। नाउ एवरेस्ट को अब तक 10,657 टाइम्स क्लाइंब किया है एंड सबसे पहली बार माउंट एवरेस्ट क्लाइंबिंग हुआ था 1953 में, ये बात आपको पता है, by Edmund Hillary and Tenzing Norgay. Now अब तक 311 क्लाइंबर्स का डेथ हुआ है। और हिमालयन माउंटेन सिस्टम के बारे में दुनिया का हाईएस्ट माउंटेन सिस्टम आप बोल सकते हो, 7000 मीटर से ऊपर वाला 10 हाईएस्ट पीक है हिमालयन रेंजेस में। वैसे आपको ध्यान रखना होगा काराकोरम एंड हिंदू कुश रेंजेस जो है उन्हें अलग रेंजेस मानते हैं, ये हिमालयन रेंजेस में काउंट नहीं होते हैं, ठीक है। वैसे हिमालय का मतलब होता है एबोडो स्नो, और हिमालय में करीब 15,000 ग्लेशियर्स भी है। अगला है गुरुस्वामी कृष्णमूर्ति। गुरुस्वामी कृष्णमूर्ति फ्रॉम तमिलनाडु को मिलने वाला है member of the Royal Order of British Empire recognition, जिसे एम बी ई बोलते हैं, from the Queen shortly. Now Guruswamy Krishnamurthy एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट है from the College of Engineering Guindy. He has been in the medical device industry for the past 30 years. तो देखिए मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री में इन्होंने पिछले 30 साल से काम किया है। अब इन्हें ये रिकग्निशन क्यों दिया जा रहा है दोस्तों? देखिए 2019 में जब पैंडेमिक स्टक हुआ था तब British prime minister Boris Johnson एक कॉल दिए थे एंड सारे मैन्युफैक्चरर्स को ये बोला था कि मेडिकल डिवाइसेस मैन्युफैक्चर करने के लिए। तो गुरुस्वामी कृष्णमूर्ति का जो पेनलोन कंपनी है, ध्यान दीजिएगा पेनलोन कंपनी, इन्होंने 15,000 वेंटिलेटर्स बना के दिए थे within a short period of 10 to 12 weeks, और इन्होंने काफ़ी सारे लाइव्स भी बचाया। तो इसलिए इन्हें अब ये रिकग्निशन दिया जा रहा है member of the Royal Order of British Empire. अगला है Miami Grand Prix. Red Bull company का मैक्स वर्स्टापन जीता है Miami Grand Prix. Miami Grand Prix एक फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स है which forms part of the 2022 Formula One World Championship. देखिए ग्रैंड प्रिक्स के बारे में हमने काफ़ी बार डिस्कस किया है, एक बार हम चेक कर लेते हैं 2022 में ग्रैंड प्रिक्स विनर्स कौन-कौन है। ये देखिए दोस्तों 2022 का सबसे पहला ग्रैंड प्रिक्स था बहरीन ग्रैंड प्रिक्स, विनर था चार्ल्स लेक्लेर्क फ्रॉम फेरारी। फिर सऊदी अरेबियन ग्रैंड प्रिक्स हुआ, winner Max Verstappen from Red Bull. फिर ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स हुआ, winner Charles Leclerc from Ferrari. फिर एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स हुआ, winner again Max Verstappen from Red Bull. फिर अब जाके मियामी ग्रैंड प्रिक्स हुआ, Again winner Max Verstappen from Red Bull. अगला होने वाला है स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स, ये ट्वेंटी सेकेंड मई को होगा। फिर अलग-अलग ग्रैंड प्रिक्स है दोस्तों जो वर्ल्ड चैंपियनशिप्स में आते हैं, like Monaco Grand Prix, Azerbaijan Grand Prix, Canadian Grand Prix, British Grand Prix, Austrian, French, Hungary, Belgian, Dutch, Italian, Russian etcetera. अगला है मर्लिन मोनरो। मर्लिन मोनरो के बारे में आपने सुना ही होगा, she was an American actress and model. इनके टाइम पर one of the most famous personalities थी मर्लिन मोनरो। तो इनका एक iconic portrait by American pop art visionary Andy Warhol अब ऑक्शन हुआ है 195 मिलियन डॉलर्स के लिए, and it is the most expensive twenty century artwork ever sold at public auction. तो एक पब्लिक ऑक्शन में इतने पैसों के लिए कभी भी एक पोर्ट्रेट का ऑक्शन नहीं हुआ है। इससे पहले 2015 में पाब्लो पिकासो का वीमेन ऑफ अल्जीयर्स का ऑक्शन हुआ था 179.4 मिलियन डॉलर्स के लिए। अब इसी को सरपास किया है मर्लिन मोनरो का आइकॉनिक पोर्ट्रेट 195 मिलियन डॉलर्स के लिए। Now, the silk screen work is part of a group of Warhol portraits of Monroe that became known as the short series. देखिए, मर्लिन मोनरो का कई सारे पोर्ट्रेट्स हैं जिसे शॉर्ट सीरीज बोलते हैं। अब ये शॉर्ट सीरीज नाम कैसे आया? एक बार मैनहट्टन स्टूडियो, जिसे द फैक्ट्री भी बोलते हैं, उधर एक विजिटर सबके ऊपर फायर किए थे, तो इसलिए मर्लिन मोनरो का जितने पोर्ट्रेट्स उधर बनाया हुआ है इन्हें शॉर्ट सीरीज भी बोलते हैं, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला है सुप्रीम कोर्ट जजेस। Justices Sudhanshu Dhulia and Jamshed Burjor Pardiwala took oath as Supreme Court जजेस ऑन मंडे। तो देखिए जजेस के लिए ओथ कौन रीड आउट करते हैं? Chief justice of India. Now तो अभी सुप्रीम कोर्ट का जो स्ट्रेंथ है वो कंप्लीट हो गया, मतलब 34 प्लस 1 ये सुप्रीम कोर्ट का सैंक्शन स्ट्रेंथ है, तो कंप्लीट अटेंडेंस है अभी के लिए। 34 जजेस है plus 1 chief justice. Now justice Pardiwala जो है चीफ जस्टिस भी बनेंगे आगे, और जब ये चीफ जस्टिस बनेंगे इनके लिए 2 इयर्स एंड 3 मंथ्स बचे होंगे, मतलब 2 इयर्स 3 मंथ्स के लिए जस्टिस परदीवाला हमारा चीफ जस्टिस भी रहने वाला है फ्यूचर में। नाउ जस्टिस धुलिया सेकंड जज है जो उत्तराखंड हाईकोर्ट से एलिवेट हुआ है आज सुप्रीम कोर्ट जज। Final news, operation Dudhi. Operation Dudhi undertake हुआ था by the 7th battalion of Assam Rifles that was posted in Jammu and Kashmir from 1989 to 1992। तो इंडिया का most successful counter insurgency operation था ऑपरेशन दूधी, और ये 30 साल पहले हुआ था। अब जितने सर्वाइविंग सोल्जर्स है ऑपरेशन दूधी का, उन्हीं को फैसिलिटेट किया है आसाम राइफल्स ने। आसाम राइफल्स का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1835 में, और तब से लेके अब तक numerous counter insurgency operations undertake किया है आसाम राइफल्स नॉर्थ ईस्ट में और इंडिया में कई सारे एरियाज में।
Now, the 7th Battalion had earlier been conferred numerous honors and awards also during Operation Rakshak in Jammu and Kashmir. देखिए ऑपरेशन रक्षक जब हुआ था तभी 7 बटालियंस को काफी सारे अवार्ड्स मिले थे। नाउ कौन कौन से अवार्ड्स हैं? 2 Kirti Chakras, 1 Shaurya Chakra, 1 Vishisht Seva medal and 10 Sena medals also. वैसे दोस्तों Assam Rifles one of the paramilitary forces है इंडिया में जो होम मिनिस्ट्री के अंडर है, पर आपको ध्यान रखना है ओनली एडमिनिस्ट्रेशन पार्ट जो है होम मिनिस्ट्री देखते हैं, ऑपरेशन पार्ट पूरा इंडियन आर्मी के अंडर में है। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.